हेलो एवरीवन, और आज की recipe है carrot tomato soup. सीज़न में बहुत अच्छे कैरेट्स और टमेटोज़ हैं। ये soup बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। recipe तो बहुत ही ज़्यादा आसान वाली है। कलर तो देखिए कितना माइंड ब्लोइंग है। यहाँ मैंने तीन इस तरह मीडियम साइज़ की रेड वाले कैरेट ले लिए हैं और चार पाँच रेड टमेटोज़ ले लिए हैं। जो carrot soup होता है वो बेसिकली जो ऊटी कैरेट्स होते हैं ना, ऑरेंज वाले कैरेट, उनसे बनता है। बट अभी विंटर्स हैं, लाल वाले कैरेट आ रहे हैं, एकदम ही मस्त और मीठे, एकदम फ्रेश। तो मैंने ऑरेंज कैरेट्स को ये वाली कैरेट से रिप्लेस कर दिया है। हाँ, आप अगर ये soup समर्स में बना रहे हैं तो फिर ऑरेंज कैरेट का इस्तेमाल कर सकते हो। तीन कैरेट, लगभग चार टमाटर और एक प्याज, ये काट लेना है हमको। ये चीज़ें soup बनाने के लिए आपको चाहिए और क्योंकि ये सारी चीज़ें एक साथ ही मैं पकाने वाली हूँ इसलिए मैंने एक थाली में ही इनको काट लिया है। ये एक साथ ही जाएंगे कुकर के अंदर। और soup बनाने के लिए फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट स्टेप होता है कि आपको आपकी जो वेजीज होती है ना, इन्हें प्रोसेस करना होता है। तो यहाँ पे हमने लिए हैं कैरेट, टमेटोज़ और एक प्याज। आप प्याज नहीं खाते हैं तो मत डालिएगा। इसमें लहसुन नहीं जाता है इसलिए मैं लहसुन नहीं डाल रही हूँ। सारी चीज़ें कुकर में डाल दिया है, थोड़ा पानी डाल दिया है और नमक डाल दिया है। पानी इतना डालिएगा कि आपकी सारी सब्जियाँ अच्छे से पक जाए और soup जितना आपको soup ही चाहिए बस उतना। ज़्यादा पानी डाल देंगे तो फेंकना पड़ेगा और फिर आपको अच्छा नहीं लगेगा इतना न्यूट्रिशियस पानी फेंकते हुए। तो पानी आप कम रखिए, बाद में मिलाया जा सकता है। इसको पाँच छः सीटी दीजिएगा। ये पक तो एक दो सीटी में ही जाएगा बट स्टिल पाँच छः सीटी दीजिएगा और उसके बाद ऑटोमेटिकली कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो जाए तो इसे छान लीजिए। ये जो नीचे लिक्विड है ना, इसे साइड में रखिए, इसकी आगे हमको ज़रूरत पड़ेगी। और ये जो ऊपर सॉलिड्स है ना, इसको एक थाली में फैला लीजिए। बेसिकली ये हमको पीसना है। इतना गर्मा गर्म मिक्सी के अंदर डालेंगे तो मिक्सी खुल जाती है कभी कभी, इसलिए इसको पहले थोड़ा रूम टेम्परेचर पे ले आइए, ज़रा सा फैला के रख दीजिए। पाँच दस मिनट में ये ठंडा हो जाता है पीसने लायक। आ, मिक्सी के साथ जब भी आप काम करें थोड़ा कॉन्शियस रहिए। मिक्सी में गर्म चीज़ें जब आप डालते हो ना तो स्टीम बन जाती है आ, पीसते हुए, और स्टीम से ढक्कन खुल जाता है तो गंदगी भी हो जाती है, आप बर्न भी हो सकते हैं। अब ये ठंडा हो चुका है, अच्छे से रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। तो अब ये जो सब्जियां हैं इसको मैं एक ब्लेंडिंग जार में डालकर बिना पानी के पीस लूँगी। ये बिल्कुल सॉफ्ट पकी हुई हैं, ये आराम से प्योरी हो जाएंगे। और अभी जो पानी आपने बचा के रखा था ना, इसमें से एक गिलास पानी एक साइड रख दीजिए पहले, इसकी आगे ज़रूरत पड़ेगी। ये बर्तन काफ़ी बड़ा सा है ना, तो मैं इसी में छान लूँगी। ये स्टेप करने की ज़रूरत है नहीं आपको। ये बर्तन बड़ा है इसलिए मैं इसी में छान ले रही हूँ। और जो पानी आपने बचा के रखा है ना, वो डाल डाल के आप जार धो लीजिए। इवेंचुअली हमको सारा पानी भी चाहिए, सारा पल्प भी चाहिए। आपको जैसे अच्छा लगे उस तरह से सारा पल्प आप निकाल कर इसको बस आप छान लीजिए अच्छी तरह। छानने से क्या होगा, जो भी रेशे रहेंगे, बीज वगैरह रहेंगे और जो आपका टमाटर की स्किन वगैरह होगा ना, वो सब हट जाएगा, वो हमको नहीं चाहिए। soup शुड बी स्मूथ। बस मैं इसको अच्छी तरह से अभी छान लूँगी। ये जो हमारा बेस है ना soup का, ये हो चुका है रेडी, बट soup आगे अभी हमको प्रोसेस करना है, कुक करना है। तो बेस इज़ रेडी। इसके बाद लेंगे एक और बड़ा सा बर्तन, इसमें एक छोटा सा क्यूब मैंने डाला है बटर का। बटर आपको पिघलाना नहीं है, थोड़ा सा मतलब हल्का गर्म आपका पैन होना चाहिए। बटर डाल के तुरंत इसमें आपका soup डाल दीजिए, बटर को पिघलाइएगा नहीं। ऐड कर रही हूँ मैं स्वाद के हिसाब से यहाँ पे नमक और काली मिर्ची, आप थोड़ा टेस्ट करके डालिएगा। और सारी टाट को बैलेंस करने के लिए मैं यहाँ पे शुगर डाल रही हूँ। बहुत लोगों को उनका soup थोड़ा ज़्यादा स्वीट पसंद आता है, कुछ लोगों को कम स्वीट पसंद आता है, तो आई वुड अप्रिशिएट आप यहाँ थोड़ा चख लीजिएगा, उसके हिसाब से ही आपका नमक, काली मिर्च और चीनी वगैरह डालिएगा। ढक्कन लगा के पका दीजिए इसको पाँच एक मिनट। इसका जो ऊपर झाग झाग होता है ना वो ख़त्म हो जाएगा, बस आपका soup इज़ रेडी। और कंसिस्टेंसी देखिए मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक है ये, और आप इसको इस स्टेज पे सर्व कर सकते हैं। जब आप घर में soup बनाते हो ना तो उसमें आपको एज सच थिकनर डालने की ज़रूरत नहीं होती, यानी कि कॉर्न स्टार्च, क्योंकि घर में हम जो soup बनाते हैं वो इतना पतला कभी होता ही नहीं है। गैस बंद करने के बाद आप चाहें तो इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हो, मैं नहीं ऐड कर रही हूँ। और ये soup हो चुका है रेडी, सर्व कीजिए गर्मा गर्म। टेस्टी तो है ही, सुंदर भी बहुत, और ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। Soups are great appetizers and best for health in winter. Give this recipe a try, you would love it. Thank you for watching guys, take care, bye bye.